नमस्कार दोस्तों, Digital India Tech में आपका स्वागत है। दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं रेलवे एएलपी का जो CBT3 होना है, यानी कि psycho test एप्टीट्यूड टेस्ट होना है, उसमें मैं ब्रिक सेक्शन को लेकर आया हूं, उसका ये वीडियो में मॉक टेस्ट है। दोस्तों इस वीडियो में आपको 10 प्रकार की ब्रिक्स मिलेंगी जिनके आपके 50 क्वेश्चंस बनेंगे। तो दोस्तों उन 50 क्वेश्चंस को आपको बहुत ही कम टाइम में सॉल्व करना है। कोशिश कीजिए आप ब्रिक्स के जितने भी क्वेश्चंस हैं बहुत कम टाइम में सॉल्व कर पाएँ। तो दोस्तों प्लीज़ वीडियो को एंड तक जरूर देखिए, आपके लिए वीडियो बहुत ही फायदेमंद होगी। तो दोस्तों अभी तक जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना ना भूलिए। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों ये है आपके सामने ब्रिक्स। एग्जाम में आपके सामने ऐसी ही ब्रिक्स दी होगी और उनके आपके पाँच यानी कि एक ब्रिक्स के आपके क्वेश्चन बनते हैं पाँच, टोटल ब्रिक्स दी होंगी टेन, ठीक है, और उनके मल्टीपल में पाँच पाँच क्वेश्चन यानी कि फिफ्टी क्वेश्चंस हो जाएंगे और पाँच मिनट का आपको टाइम दिया जाएगा, यानी कि आपको एक मिनट में दो ब्रिक्स सॉल्व करनी ही है अगर टोटल पूरी हंड्रेड परसेंट चाहिए तो, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताऊंगा कि आपको ब्रिक्स दूंगा, ठीक है, ब्रिक्स को सॉल्व करने के लिए आपके सामने ए से लेकर ई तक पूछूंगा और आपको एक क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए केवल और केवल पाँच सेकंड यहाँ दूंगा, ठीक है। चार से लेकर पाँच सेकंड में आपको उसका आंसर देना है। अगर आप उसका अंदर आंसर दे पा रहे हैं तो आपका परफॉर्मेंस बहुत ही अच्छा है, आप इसी तरह आप करते रहिए तो आप अपनी स्पीड को मेंटेन कर लेंगे, ठीक है दोस्तों। तो चलिए मैं स्टार्ट कर रहा हूँ। अब ये है ब्रेक और बताना है ए कितनी ब्रिक्स को टच कर रही है। चार से पाँच सेकंड आपको दिया जाएगा। तो दोस्तों ए का जो सही आंसर है वो होगा तीन। ए जो है वो तीन ब्रिक्स को टच कर रही है, यानी कि देखिए कैसे, एक दो और ये तीन, ये तीन ब्रिक्स हैं जो ए को टच कर रही हैं, तो ए का आंसर होगा थ्री। उसके बाद अब नेक्स्ट है बी, बताइए कितनी ब्रिक्स को टच कर रही है। तो दोस्तों बी का सही आंसर है फोर। बी जो है वो हमारी फोर ब्रिक्स को टच कर रहा है। देखिए बी ये है वन टू और ये थ्री और ये ऊपर फोर, ये चार ब्रिक्स को बी जो है वो टच कर रहा है, तो इसका बी का सही आंसर होगा फोर। सी का आंसर दीजिए। तो दोस्तों सी का सही आंसर है दो। सी जो है ब्रिक्स वो केवल दो ब्रिक्स को टच कर रही है, ये है सी, एक तो ये अपनी बगल वाली ब्रिक्स को टच कर रही है, ऊपर जो उसके नीचे रखी है एक ओनली वो, तो सी कितने ब्रिक्स को टच कर रहा है दो। अब आंसर आप बताइए डी का। तो दोस्तों डी का जो सही आंसर है वो होगा थ्री। डी हमारी थ्री ब्रिक्स को टच कर रहा है। देखिए कैसे, एक ये ऊपर वाली ब्रिक्स है, उसके बाद एक ई वाली पीछे जो ब्रिक्स होगी और एक उसके जो नीचे ब्रिक्स होगी, यानी कि डी का सही आंसर होगा थ्री। अब ई का आंसर बताइए।
तो दोस्तों ई जो ब्रिक्स है वो टच कर रही है फाइव ब्रिक्स को। देखिए फाइव ब्रिक्स कौन सी हो रही है, एक दो तीन चार पाँच, टोटल जो ई है वो फाइव ब्रिक्स को टच कर रही है। तो दोस्तों इस ब्रिक्स से A B C D E पांचों के आंसर निकल चुके हैं, वो भी विद इन थर्टी सेकेंड में। तो दोस्तों अब नेक्स्ट ब्रिक्स है, यहाँ पर आपको बताना है ए कितनी ब्रिक्स को टच कर रहा है। तो दोस्तों ए जो है कितनी ब्रिक्स को टच कर रहा है, one two three four five. A यानी कि सही आंसर होगा फाइव। ए जो है वो फाइव बिट को ब्रिक्स को टच कर रहा है। देख लीजिए कौन सी, ये ये है ए, इसके बगल में होगी एक और टू थ्री फोर फाइव। ए का सही आंसर होगा फाइव। तो बी बताइए, अब देखिए बी कितनी ब्रिक्स कितनी ब्रिक्स को टच कर रहा है। तो दोस्तों बी भी जो है वो फाइव ब्रिक्स को टच कर रहा है। देखिए कैसे, बी जो है एक तो ए को टच कर रहा है, साथ में जो उसके पीछे है वो टू थ्री फोर फाइव, यानी कि ए की तरह बी भी फाइव ब्रिक्स को टच कर रहा है। तो सही आंसर होगा बी का फाइव। सी देखिए कितनी ब्रिक्स को टच कर रहा है। तो दोस्तों जो सी है वो कितनी ब्रिक्स को ब्रिक्स को टच कर रहा है, एक ऊपर दूसरी नीचे, तो दो हो गई, उसके बाद थ्री फोर फाइव सिक्स, यानी कि सी कितनी ब्रिक्स को टच कर रहा है, सिक्स। ठीक है, तो सही आंसर होगा सिक्स। सी कितनी ब्रिक्स को टच कर रहा है, सिक्स। देख सकते हैं कैसे सी जो है वो कैसा लगा है, हॉरिजेंटल है, हॉरिजेंटल है, और ये दो कैसे हैं, वर्टिकल। तो दोस्तों जो सी है वो इस तरह है, जबकि ए और बी इस तरह है, तो ये दोनों ब्रेक्स उससे टच हो रही हैं और यहाँ से ये दोनों ब्रेक्स उससे टच हो रही हैं, तो दो ये, दो ये और दो ये, तो टोटल हो गई सिक्स। सी का सही आंसर होगा सिक्स। डी का बताइए, चार से पाँच सेकंड आपको हर क्वेश्चन के लिए मिलेंगे। तो दोस्तों जो डी है वो भी सही आंसर क्या होगा उसका, फाइव, यानी कि एक ये होगी, दूसरी, तीसरी, फोर्थ, फाइव। तो डी जो है फाइव ब्रिक्स को टच कर रही है। उसके बाद अब आपको बताना है ई। तो दोस्तों ई का जो सही आंसर होगा वो होगा सिक्स। कैसे, ई जो है वो वन टू थ्री फोर और वो जो फाइव सिक्स, तो ई जो है वो टोटल सिक्स ब्रिक्स को टच कर रहा है। तो दोस्तों इसके भी ए से लेकर ई तक के आपके सारे क्वेश्चंस बन रहे हैं। अगर आपने विद इन फाइव सेकंड में दिए होंगे तो आप समझ सकते हैं ट्वेंटी फाइव सेकंड में भी आपकी ये ब्रिक्स कंप्लीट हो गई है। उसके बाद नेक्स्ट ब्रिक्स जो है इसमें आपको बताना है ए कितनी ब्रिक्स को टच कर रहा है। दोस्तों ए का सही आंसर है फोर। ए जो है वो फोर ब्रिक्स को टच कर रहा है। कैसे, एक, दूसरा ई और तीसरा ये फोर्थ बी वाली। तो दोस्तों यहाँ पर आपकी ए जो है वो फोर ब्रिक को टच कर रहा है, सही आंसर होगा फोर। बी का बताइए।
तो दोस्तों बी का सही आंसर है फोर। बी भी जो है वो फोर ब्रिक्स को टच कर रहा है, कैसे? वन टू थ्री फोर, ठीक है, वन टू थ्री फोर जो बी है वो फोर ब्रिक्स को टच कर रहा है, सही आंसर होगा बी का फोर। अब बताइए सी के लिए, तो दोस्तों सी का जो बिल्कुल सही आंसर है टू, केवल और केवल सी टू ब्रिक्स को टच कर रहा है, कैसे? एक ई वाली को और एक डी वाली को, ठीक है, तो सी का सही आंसर होगा टू। उसके बाद डी बताइए, डी का सही आंसर होगा फोर। डी जो है वो हमारी फोर ब्रिक्स को टच कर रहा है, कैसे? जो एक ये डी है ये वाली ब्रिक्स को टच करेगा, इसको करेगा टच, इसको करेगा टच और एक बी को टच करेगा। तो जो डी है वो चार ब्रिक्स से घिरा हुआ है, तो सही आंसर होगा डी का फोर। अब बताइए, देखिए ई का कितना बन रहा है, तो दोस्तों ई का जो सही आंसर होगा वो कितना, वो होगा four. One two three four, E जो है वो हमारी फोर ब्रिक्स को टच कर रहा है। अगर आपने इसका सही आंसर विद इन फोर से फाइव सेकंड में दे रहे हैं तो दोस्तों आपकी ट्वेंटी फाइव सेकंड में एक ब्रिक्स कंप्लीट हो रही है। यहाँ पर आपकी तीन ब्रिक्स कंप्लीट हो गई हैं विद इन आपकी किस according, twenty five to thirty second के अकॉर्डिंग, ठीक है दोस्तों। तो उसके बाद नेक्स्ट जो ब्रिक है यहाँ पर आपको बताना है ए कितनी ब्रिक्स को टच कर रहा है। तो दोस्तों सही आंसर है इसका थ्री। ए जो है वो थ्री ब्रिक्स को टच कर रहा है, देखिए कैसे, वन टू थ्री, केवल और केवल ये थ्री ब्रिक्स हैं जो ए को टच कर रही हैं, तो ए का सही आंसर है थ्री। अब देखिए बी कितनी ब्रिक्स को टच कर रहा है, तो दोस्तों इसका सही आंसर है टू। जो बी है वो कितनी ब्रिक्स को टच कर रहा है, टू। एक तो हो गई ये वाली और एक ये वाली, केवल और केवल ये टू ब्रिक्स हैं जो बी को टच कर रही हैं, तो यहाँ पर टू आंसर सही होगा। अब देखिए सी कितनी ब्रिक्स को टच कर रहा है, तो दोस्तों सही आंसर है इसका सी का थ्री। जो सी है वो थ्री ब्रिक्स को टच कर रहा है, कैसे, एक टू थ्री, यानी कि वन टू थ्री, केवल केवल और केवल थ्री आपकी ब्रिक्स बन रही हैं जो सी टच कर रही है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट जो ब्रिक्स है डी, बताइए कितनी ब्रिक्स को टच कर रही है। सही आंसर है डी का फोर। डी फोर ब्रिक्स को टच कर रहा है। देखिए डी ये है, कौन सी ब्रिक्स टच हो रही है, एक तो ऊपर वाली एक, उसके एक ये बगल वाली टू, उसकी ये नीचे वाली थ्री और एक ये ई। तो टोटल आपकी जो बी कितने ब्रिक्स को टच कर रही है, फोर ब्रिक्स। तो ठीक है, बी के कितने टच में है ब्रिक्स, फोर, सॉरी डी। तो डी का सही आंसर क्या होगा, फोर, ठीक है, डी का सही आंसर क्या होगा, फोर। अब बताइए ई कितनी ब्रिक्स को टच कर रही है, सही आंसर है ई का फाइव। ई जो है वो फाइव ब्रिक्स को टच कर रही है। देखिए कैसे, E one two three four five, तो ई जो है वो फाइव ब्रिक्स से घिरा हुआ है। यहाँ पर सही आंसर होगा फाइव। ठीक है, तो यहाँ पर आपकी जो फोर्थ जो ब्रिक्स है वो भी कंप्लीट हो गई है। ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट जो ब्रिक है यहाँ पर आपको बताना है ए कितनी ब्रिक्स को टच कर रही है। सही आंसर होगा टू। ई ए जो है वो टू ब्रिक्स को टच कर रहा है। देखिए केवल केवल टू बिच की जो ब्रिक्स हैं वो टच हो रही हैं, वन और टू, एक एक ऊपर है, एक जो बगल में होगी, केवल यही दो ब्रिक्स हैं जो टच हो रही हैं। उसके बाद नेक्स्ट बताइए बी कितनी ब्रिक्स को टच, सही आंसर होगा बी का फोर। देखिए बी से फोर ब्रिक्स टच हो रही हैं, वन टू थ्री फोर। ठीक है, तो बी का सही आंसर होगा फोर। अब बताइए सी कितनी ब्रिक्स को टच कर रहा है। तो दोस्तों सही आंसर है सी का थ्री। सी से तीन जो आपकी थ्री ब्रिक्स हैं वो टच हो रही हैं, ये सी है, एक तो ये ब्रिक टच होगी नीचे वाली, एक ऊपर वाली, एक ये साइड वाली, केवल केवल आपकी थ्री ब्रिक्स टच हैं। तो सी का सही आंसर होगा थ्री। डी बताइए, डी का सही आंसर होगा टू। डी जो है टू ब्रिक्स को टच कर रहा है, देखिए बी को और एक उसके नीचे को। ठीक है, तो टू सही आंसर होगा। अब देखिए ई जो है कितनी ब्रिक्स को टच हो रहा है, तो इसका भी सही आंसर होगा टू, एक ये नीचे वाली को, एक ये बगल वाली को। तो यहाँ पर ई जो है वो कितनी ब्रिक्स इससे टच हो रही हैं, केवल और केवल टू सही आंसर है। दोस्तों ये आपकी ये फोर्थ जो ब्रिक्स है वो भी कंप्लीट हो चुकी है। अब चलते हैं नेक्स्ट फाइव। इस ब्रिक में बताना है आपको ए से कितनी ब्रिक्स टच हो रही हैं। तो दोस्तों देखिए ए से कितनी ब्रिक्स टच हो रही हैं, वन टू थ्री फोर फाइव, तो सही आंसर होगा फाइव। ए से आपकी जो फाइव बिट ब्रिक्स हैं जो वो वही टच हो रही हैं, कौन कौन सी, one two three four five. ठीक है, तो ए का सही आंसर है फाइव। बी बताइए, देखिए कितनी ब्रिक्स टच हो रही हैं। तो दोस्तों बी का सही आंसर है फाइव। देखिए वन टू थ्री फोर और फाइव, तो बी जो है वो फाइव ब्रिक्स को टच कर रहा है, तो बी का सही आंसर होगा फाइव। अब देखिए सी कितनी ब्रिक्स, सी से कितनी ब्रिक्स टच हो रही हैं, इसका सही आंसर है सिक्स। देखिए वन टू जो नीचे हैं, थ्री फोर साइड में है, फाइव सिक्स जो ऊपर है। ठीक है, तो सी से इस प्रकार टोटल सिक्स ब्रिक्स जो है टच हो रही हैं, तो सही आंसर होगा सिक्स। उसके बाद आप बताइए डी, तो दोस्तों इसका सही आंसर है थ्री। डी से कितनी ब्रिक्स टच हो रही हैं? थ्री, वन टू थ्री, और भी कोई भी ब्रिक्स आपकी टच नहीं हो रही है, तो सही आंसर होगा थ्री। उसके बाद देखिए ई, तो सही आंसर है ई का फोर। ई से फोर ब्रिक्स टच हो रही हैं। देखिए कौन कौन सी, वन टू थ्री फोर, ये आपकी फोर जो ब्रिक्स हैं वो ई से टच हो रही हैं, तो इसका सही आंसर होगा फोर। तो दोस्तों ये थी आपकी फाइव ब्रिक्स और उनसे आने वाले जो आपके फिफ्टी क्वेश्चंस। I hope आपने इन क्वेश्चंस को अपने टाइम में कर लिया होगा। अगर आप नहीं कर पाए तो दोस्तों प्रैक्टिस कीजिए, आप कर सकते हैं, इसमें कोई भी बड़ी बात नहीं है। अगर आप प्रैक्टिस करेंगे धीरे धीरे तो धीरे धीरे आपकी स्पीड बढ़ जाएगी। तो दोस्तों घबराने की ज़रूरत नहीं है बिल्कुल भी। तो मैं आपके लिए ऐसे मॉक टेस्ट लाता रहूँगा। तो प्लीज़ अगर आपको मॉक टेस्ट पसंद आया हो तो प्लीज़ मॉक टेस्ट को इस ज़रूर लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों में, और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।